तो दोस्तों शुभमन गिल की गुजरात टाइटंस के सामने होने वाले हैं पैट कमिंस के सनराइजर्स हैदराबाद। और ये मैच कोई दोस्तों ऐसा वैसा मैच नहीं होने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये मैच होने वाला है गुजरात के होम ग्राउंड पे अहमदाबाद में। और हम सबको पता ही है अहमदाबाद में पैट कमिंस ट्रेविस हेड ने क्या किया था, क्या शुभमन गिल इस मैच में उनको हरा पाएंगे, इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में, क्या प्लेइंग इलेवन जो है दोनों टीमों की इस मैच के लिए हो सकती है। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करने वाले हैं प्रेडिक्शन की, कौन से बैट्समैन, कौन से ऑलराउंडर, कौन से बॉलर इस मैच में चल सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों Pitch Report बताऊंगा आपको। साथ ही साथ दोस्तों कंपैरिजन करेंगे, देखेंगे कौन सी टीम इस मैच में आगे है और विनर बताऊंगा इस मैच का कौन हो सकता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके के अच्छे अच्छे वीडियोस इस चैनल पर आते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम Pitch Report की बात कर लेते हैं। तो अहमदाबाद का ग्राउंड हम सबको पता ही है कैसा है। यहाँ पर जो है थोड़ा सा फास्टर बॉलर को मदद मिलती है और दोस्तों यहाँ पर जो है बैट्समैन काफी ज्यादा रन्स बनाते हैं। अभी के लिए जितने भी मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं यहाँ पर जो है थोड़े से रन्स बनते हैं। बस वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में ही टीम इंडिया ने क्यों रन्स नहीं बनाए मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है रन्स बनते हैं। और दोस्तों बात दूसरी एक ये है कि यहाँ पर फास्टर बॉलर्स बहुत ज़्यादा चलते हैं। तो आपको Pitch Report समझ में आ गई होगी। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन की। तो दोस्तों प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करें तो गुजरात टाइटंस की अगर हम बात करें सबसे पहले तो दोस्तों उनके पास मौजूद होने वाले हैं ओपनिंग के लिए शुभमन गिल और वृद्धिमान साहा। हम सबको बताइए बहुत बढ़िया ओपनर्स है। नंबर तीन पे साई सुदर्शन, नंबर चार पे अजमतुल्ला उमरजाई, नंबर पांच पे डेविड मिलर, नंबर छह पे विजय शंकर, नंबर सात पे आपको देखने को मिलने वाले हैं रशीद खान, नंबर आठ पे आपको देखने को मिलेंगे राहुल तेवतिया, नंबर नौ पे आपको देखने को मिलेंगे स्पेंसर जॉनसन, नंबर दस पे आर साई किशोर, नंबर ग्यारह पे उमेश यादव। कुछ इस तरीके से जो है इस मैच के लिए गुजरात टाइटंस की प्लेइंग इलेवन हो सकती है। चेंजेस की बात करूं तो मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि यहाँ पर कोई भी चेंज होगा। साई किशोर की जगह जो है कोई भी आ सकता है, बाकी मुझे कोई चेंज नजर नहीं आ रहा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि साई सुदर्शन की जगह मोहित शर्मा जो है इस मैच में खेलने वाले हैं, मतलब इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आप समझ सकते हैं। वही दोस्तों अगर हम बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की, उनकी प्लेइंग इलेवन इस मैच के लिए क्या हो सकती है तो दोस्तों ओपनिंग के लिए जो है ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा आएंगे। और दोस्तों नंबर तीन पे राहुल त्रिपाठी, नंबर चार पे एडन मार्करम, नंबर पांच पे हेनरी क्लासन, नंबर छह पे शहबाज अहमद, नंबर सात पे अब्दुल समद, नंबर आठ पे पैट कमिंस, नंबर नौ पे मयंक मार्कंडे, नंबर दस पे भुवनेश्वर कुमार और नंबर ग्यारह पे टी नटराजन या फिर उमरान मलिक। मेरे हिसाब से इस मैच में उमरान मलिक खेल सकते हैं इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर, लेकिन टी नटराजन थोड़े से इंजर्ड थे पिछले मैच में, वो नहीं खेले थे, हम सबको पता ही है। तो मेरे हिसाब से जो है यहाँ पर उमरान मलिक भी खेल सकते हैं। तो दोस्तों चेंजेस की बात करें तो चेंज मुझे कोई नजर नहीं आ रहा, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने जो है राहुल त्रिपाठी को इसीलिए इस प्लेइंग इलेवन में रखा है क्योंकि ये काम कर सकते हैं, ये बहुत बढ़िया बैट्समैन है। मयंक अग्रवाल का जिस तरीके से फॉर्म चल रहा है उनसे तो ये काफी बढ़िया बैट्समैन है, मेरे हिसाब से इनको मौका देना चाहिए। वैसे भी नंबर तीन पे जो है आपके पास कोई बैट्समैन नहीं है, तो मेरे हिसाब से इनको जो है मौका देना चाहिए। और अभिषेक शर्मा, ट्रेविस हेड ने जिस तरीके से पिछले मैच में फॉर्म दिखाया, उनको जो है आपको बतौर ओपनर जो है भेजना चाहिए। मेरे हिसाब से राहुल त्रिपाठी इस प्लेइंग इलेवन में रहने चाहिए, बाकी मुझे कोई चेंज इस प्लेइंग इलेवन में नजर नहीं आ रहा है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं प्रेडिक्शन की, कौन से बैट्समैन, कौन से बॉलर, कौन से ऑलराउंडर इस मैच में चलेंगे। सबसे पहले मैं आपको बैट्समैन बता देता हूं कौन से इस मैच में चल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, हेनरी क्लासन जो है मेरे हिसाब से हेनरी क्लासन और ट्रेविस हेड जो है सत्तर से ज्यादा रन इस मैच में बना सकते हैं। काफी बढ़िया जो है इनकी बैटिंग चल रही है और मेरे हिसाब से काफी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं दोनों बल्लेबाज। तो मेरे हिसाब से ये सत्तर से ज्यादा रन बनाएंगे दोनों मिलकर और मेरे हिसाब से ज्यादा भी बना सकते हैं, तो आप ये समझ के चलना। साथ ही साथ दोस्तों शुभमन गिल और साई सुदर्शन जो है पचास से ज्यादा रन बना सकते हैं दोनों मिलकर, या फिर दोस्तों इन दोनों में से जो है एक कोई पचास लगाने वाला है। मेरे हिसाब से जो है कोई ना कोई पचास लगाएगा, या तो फिर दोस्तों मेरे हिसाब से दोनों के दोनों जो है पचास से ज्यादा रन बना देंगे। वही दोस्तों अगर हम बात करें बॉलिंग की, बॉलिंग में जो है इस मैच में कौन चलने वाला है, तो मेरे हिसाब से मोहित शर्मा इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आएंगे और दो से ज्यादा विकेट्स जो है इस मैच में ले सकते हैं। और दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच में रशीद खान भी चल सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने उनको नहीं रखा है। पैट कमिंस मेरे हिसाब से जो है एक से ज्यादा विकेट्स इस मैच में लेंगे, क्योंकि इनको पिच पता है किस तरीके से ये, तो मेरे हिसाब से ये विकेट्स यहाँ पर ले सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर्स कौन से चलेंगे। मेरे हिसाब से एक ही ऑलराउंडर इस मैच में मुझे दिख रहा है जो कि चल सकता है, वो है अजमतुल्लाह उमरज़ाई। बैटिंग जल्दी आ रही है तो मेरे हिसाब से बीस से ज़्यादा रन बनाएंगे और साथ ही साथ जो है एक से ज़्यादा विकेट्स लेंगे, क्योंकि तीन या फिर चार ओवर जो है हर एक मैच में कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि पावर प्ले में ओवर्स कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से एक से ज़्यादा विकेट और बीस से ज़्यादा रन जो है इस मैच में ये बनाने वाले हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कंपैरिजन की, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। कंपैरिजन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो है टॉप ऑर्डर की बात करते हैं गुजरात टाइटंस की, तो गुजरात टाइटंस के पास मौजूद है टॉप ऑर्डर में शुभमन गिल, वृद्धिमान साहा और साई सुदर्शन। वही अगर हम सनराइजर्स हैदराबाद के टॉप ऑर्डर की बात करें तो उनके पास मौजूद होने वाले हैं ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा और राहुल त्रिपाठी। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है ना कि यहाँ पर जो है थोड़ी सी मतलब आगे है सनराइजर्स हैदराबाद, क्योंकि ट्रेविस हेड का और साथ ही साथ अभिषेक शर्मा का बहुत बढ़िया फॉर्म चल रहा है। वही अगर हम बात करें गुजरात टाइटंस के बैट्समैन की तो साई सुदर्शन, शुभमन गिल का भी फॉर्म चल रहा है, लेकिन राहुल त्रिपाठी जो है अगर खेलते हैं तो उनका फॉर्म मुझे ऐसा लगता है अच्छा रहेगा। मयंक अग्रवाल, राहुल त्रिपाठी में से तो कोई ना कोई एक खेलेगा, मुझे ऐसा लगता है कि दोनों में से अगर एक खेलेगा तो उनका तो फॉर्म नहीं है, तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद ही आगे है, क्योंकि ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं। और ट्रेविस हेड ने वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में इस ग्राउंड पर क्या किया था बताने की जरूरत नहीं है, तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है ट्रेविस हेड अच्छा फॉर्म अपना दिखा सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर थोड़ा सा सनराइजर्स हैदराबाद को आगे रखूंगा। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मिडल ऑर्डर की। मिडल ऑर्डर में जो है गुजरात टाइटंस के पास मौजूद होने वाले हैं अजमतुल्लाह उमरज़ाई, डेविड मिलर, विजय शंकर और रशीद खान। कुछ इस तरीके से जो है गुजरात टाइटंस के पास मिडल ऑर्डर में बैट्समैन मौजूद हो गए।
वही दोस्तों अगर हम बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की तो उनके पास मौजूद होंगे Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Shahbaz Ahmed और अब्दुल समद। अब्दुल समद की जगह जो है मेरे हिसाब से इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर कोई भी आ सकता है, लेकिन अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है कि वो तो इस प्लेइंग इलेवन में रहेंगे ही। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर थोड़ी सी आगे जो है, मतलब दोनों टीमें सेम दिख रही है, लेकिन हेनरी क्लासन का जिस तरीके से फॉर्म है ना, मुझे उनको आगे ही रखना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से जो है सनराइजर्स हैदराबाद यहाँ पर भी आगे है और जिस तरीके से पिछले मैच में फॉर्म दिखाया है मिडल ऑर्डर में गुजरात टाइटंस के बैट्समैन ने, तो मुझे यहाँ पर जो है थोड़ी सी आगे सनराइजर्स हैदराबाद ही दिख रही है। वही दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर बॉलिंग की, बॉलिंग में कौन आगे यानी कि लोअर ऑर्डर में कौन आगे है, तो मेरे हिसाब से जो है लोअर ऑर्डर में अगर हम बात करें गुजरात टाइटंस के बॉलर्स की तो उनके पास मौजूद होने वाले हैं Rahul Tewatia, Spencer Johnson, R Sai Kishore और उमेश यादव। मोहित शर्मा इस मैच में आने वाले हैं। सनराइजर्स हैदराबाद की लोअर ऑर्डर की बात करें तो पैट कमिंस, मयंक मार्कंडे, भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन या फिर उमरान मलिक। मेरे हिसाब से उमरान मलिक इस मैच में खेलने वाले हैं क्योंकि टी नटराजन जो है वो इंजर्ड है। तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है थोड़ी सी आगे मुझे गुजरात टाइटंस दिख रही है। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar is the quality bowlers, उसमें मुझे कोई शक नहीं है, लेकिन मोहित शर्मा बहुत बढ़िया फॉर्म में है। आर साई किशोर लगातार विकेट्स ले रहे हैं गुजरात टाइटंस के लिए। उमेश यादव ने अच्छा फॉर्म दिखाया है थोड़ा सा अपना। स्पेंसर जॉनसन विकेट टेकर का काम कर रहे हैं और राहुल तेवतिया जो है उनको बॉलिंग तो नहीं मिल रही लेकिन बैटिंग से अच्छा कर रहे हैं, इनकी जगह कोई भी बॉलर आ सकता है। तो आप ऐसा समझ सकते हैं ना कि आठवें नंबर पर आप मोहित शर्मा को रख लीजिए, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर वो आएंगे। फिर भी मैं आपको बता दूं कि मोहित शर्मा इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आएंगे और ये बहुत बढ़िया बॉलर है इस टीम के। तो दोस्तों मैं इसीलिए यहाँ पर कंसीडर कर रहा हूँ मोहित शर्मा को क्योंकि एक बहुत बढ़िया बॉलर है और हर मैच में ही वो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आते हैं। तो मुझे यहाँ पर थोड़ी सी गुजरात टाइटंस जो है आगे दिखती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको जो है कंपैरिजन बता दिया क्या हो सकता है इस मैच के लिए और कौन सी टीम आगे है। तो सनराइजर्स हैदराबाद थोड़ी सी आगे दिखती है, लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच को जो है गुजरात टाइटंस जीतने वाली है। होम ग्राउंड की टीम जीत रही है ऐसा कुछ नहीं है। होम ग्राउंड पे जो है हम सबको पता ही है हर टीम के पास एक एडवांटेज होता है जिसकी वजह से वो जीतते हैं, उनको पिच पता होती है वहाँ की। तो मेरे हिसाब से इस मैच में भी जो है शुभमन गिल की टीम यानी गुजरात टाइटंस जीत सकती है। देखते हैं क्या होगा, ट्रेविस हेड, पैट कमिंस को वो हरा पाएंगे इस पिच के ऊपर। बहुत बड़ी जो हार है इंडिया को वहां पर मिली थी और मुझे ऐसा लगता है कि हम वो नहीं भूल पाएंगे। देखते हैं इस मैच से कुछ मतलब मिलता है कि हमें, वैसे तो कुछ नहीं मिलने वाला क्योंकि वो वर्ल्ड कप लेवल का मैच था और ये जो है आईपीएल का मैच है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आप जरूर कमेंट में बताना कौन इस मैच को जीत सकता है। मैं गुजरात टाइटंस को बता रहा हूं कि वो इस मैच को जीत सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.